Assalamualaikum guys, my name is Masha, this is my new vlog. Hope you like it. चलो चलो शुरू करते हैं। और बाबा ने आज कहा है कि बाहर घूमने फिरने जाना है तो रेडी हो जाओ, तो हम रेडी हो चुके हैं। अब बाबा को अब बाबा को पता है कि हम बाबा ने सोच लिया कहाँ पे जाना है, हमें तो यहाँ का कोई पता नहीं। बाबा ने सोच लिया कि कहाँ पे मैंने इनको लेके जाना है, तो ये हमारे लिए सरप्राइज है। तो मैं रेडी हो चुका हूँ। मुझे सबसे ज़्यादा आप मुझे सबसे ज़्यादा इनमें शूज़ पसंद आए मुझे, देख सकते हैं आप, और पैंट। पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता था, इधर भी बहुत ज़्यादा मज़ा है, मगर ये है कि दिन के टाइम हम नहीं निकल सकते, बहुत ज़्यादा धूप होती है तो बहुत ज़्यादा गर्म हवा भी लगती है जब हम बाहर निकले तो।
यहाँ पर एक मस्जिद है, देखिए कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। शाम हो चुकी है तो इसकी लाइटें ऑन कर दी हैं उन्होंने। आगे आकर हमें एक खजूरों का बाग नज़र आया। ये रोड से डाउन है तो मैं इसलिए आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। बाबा ने हमें रास्ते में ही बता दिया कि हम lake park जा रहे हैं। और ये देखें कितना ज़्यादा सुनसान रास्ता है और यहाँ पर पहाड़ ही पहाड़ हैं। यहाँ पर आप देखेंगे सऊदीया में जो है ना, वीरानी जगह में भी रोड उनके जो होते हैं ना वो क्लियर होते हैं। पाकिस्तान में तो हर जगह टूटे फूटे। अल्लाह से दुआ है कि पाकिस्तान के भी रोड्स ठीक हो जाएं, आमीन। पहले माउंटेन्स वाली साइड थी और अब सहरा वाली साइड आ चुकी है। रास्ते में बाबा को प्यास लगी और बाबा ड्राइविंग में बिज़ी थे तो मैंने इनको कोल्ड ड्रिंक पिला दी। जैसे जैसे शाम हो रही है साथ साथ जो रोड के साइड पे जो लाइट्स हैं वो ऑन होनी शुरू हो चुकी हैं। और देखें वीराने में भी इन्होंने कितनी ज़्यादा लाइटिंग किया कि हमारा जो सऊदीया वो ब्यूटीफुल लगे। यहाँ से lake park का एरिया शुरू हो चुका है। इन्होंने बोर्ड पे भी लिखा हुआ है कि lake park. यहाँ से lake park तक जाने में तकरीबन एक घंटा लग जाता है। ये भी सारा वीराना इलाका है। यहाँ पर यहाँ पर भी पहाड़ और desert के अलावा कुछ भी नहीं, बट रोड्स बड़े कमाल के हैं यार। यहाँ से lake park शुरू हो चुका है। यहाँ पर बस दो तीन फैमिलीज़ हैं और कोई नहीं है हमारे अलावा और कोई नहीं। रात हो चुकी है, कुछ नज़र नहीं आ रहा, फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं इस lake को हाथ लगाने वाला था तो बाबा ने कहा कि ये गंदा पानी है, इसको टच मत करना। अगर ऐसा लग रहा था कि ये बहुत ज़्यादा साफ़ पानी है तो वहाँ पर तो कोई भी नहीं था, उधर से निकल आए। और यहाँ पर देखें कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल ट्रीज़ हैं। ट्रीज़ के ट्रीज़ के नीचे ब्लू कलर की लाइट लगाई है जिसकी वजह से ट्रीज़ ब्लू कलर के नज़र आ रहे हैं, कितने ज़्यादा प्यारे हैं। कुछ वाइट है, कुछ ब्लू हैं।
यहाँ पर जहाँ पे भी देखो खजूर के पेड़ ज़रूर ज़रूर मुझे मिलते हैं। जहाँ पे मैं जाता हूँ खजूर के पेड़ मुझे ज़रूर मिलते हैं। ये रहे मैं और ये रहे मेरे पापा। यहाँ पर कुछ बच्चों के पास इलेक्ट्रॉनिक ये बाइक है, शायद ये इलेक्ट्रॉनिक है और देखें कैसे चला रहे हैं। मुझे तो बड़ी ज़्यादा हंसी आ रही थी इस बात पर कि अगर चलाते चलाते ये पानी में गिर गई तो फिर। यहाँ पर तीन चार बच्चे थे, उन सब के पास थी। हम आए थे पहले नाइट टाइमिंग पे और आज हम आए हैं डे टाइम पे। तो यहाँ पर जो मछलियाँ हैं वो सारी नज़र आ रही हैं। मेरे पास बिस्किट था, देखे मैंने फेंका तो कैसे सारी मछलियाँ ऊपर आके खा रही हैं। मेरे पास अभी जो बिस्किट है तो मैं डालता हूँ तो ये खा लेती हैं आके। और ये डे टाइम पे तो यहाँ पर जो फ़िश हैं वो साफ साफ नज़र आ रही हैं, कितनी ज़्यादा बड़ी हैं और कुछ छोटी हैं। यहाँ पर मैंने फिर से बिस्किट डाला, देखना कैसे आती हैं। ये सारी आई हैं, वाह। जब मैंने यहाँ से देखा तो पानी के ऊपर पता नहीं क्या क्या ये ब्लैक ब्लैक आया, मुझे लगा फ़िश है, मगर ये फ़िश नहीं, पता नहीं क्या है। ये रहा पूरा lake है, इतना बड़ा lake है, इधर सारी फ़िश ही फ़िश रहती हैं। हम यहाँ पर फिशिंग नहीं कर सकते हैं और स्विमिंग ने नॉट अलाउड है यहाँ पर करना। तो मैं तो बहुत ज़्यादा थक गया था और वो वहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्म हवा लगती है मुँह पे, तो मैंने मैं कचरा फेंक के आता हूँ। और यहाँ पर पानी के अंदर ज़्यादातर फ़िश जो हैं वो खाने वाली साइड पे जाती है। जैसे कि मैंने जब बिस्किट डाला था ना तो उस साइड पे सारी फ़िश आ गई। अब कोई और डालेगा साथ उस साइड पे जमा हो जाएंगी सारी फ़िश, उस साइड पे जाते हैं कि वो हमें खाना मिले। मगर मुझे तो इधर आके बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर दिन डे टाइम पे, या उस दिन हम नाइट पे आए थे, उधर उस दिन कुछ नज़र नहीं आया था और आज सब कुछ नज़र आ रहा है कि क्या क्या है इसके अंदर। फ़िश है, फ़िश जो है ना, मुझे पूरा lake है यहाँ पर, हम स्विमिंग और फिशिंग दोनों नहीं कर सकते। और यहाँ पर ये है कि पाकिस्तान में तो आपने देखा होगा कि इस तरह की जगह कहीं पे भी नहीं है। यहाँ पे है भी, अगर होती पाकिस्तान में तो सोचिए एंट्री के कितने पैसे लेते हैं। यहाँ पर फ्री की एंट्री है और पार्किंग के भी नहीं पैसे लेते ये लोग, फ्री की है पार्किंग। यहाँ पर बिल्ली भी है, आई हुई है बिल्ली भी कि मैं भी देखूँ। ये वाला क्या करेंगी, ये इधर से खड़े होके ना हाथ मारेंगी तो जो फ़िश है वो ऊपर आएगी तो खा लेगी, ये वाली खा के। यहाँ पर कुछ फैमिलीज मछलियों को रोटी डाल रहे हैं, तो मैंने वीडियो बना ली। ही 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 यहाँ पर डाल रहे हैं और वो आई जा रही हैं, आई जा रही हैं। देखें अब मैंने इस बात पे कहा था कि जैसे डाली जाओगी वो साइड साइड से जो भी है ना सारी मछलियाँ वहाँ से आई जाएंगी एक फ़िश एक साइड पे। अभी भी डाल रही हैं तो ये देखें ऊपर मुंह ऊपर कर रही हैं, जो ऊपर ऊपर आ रही हैं मुंह ऊपर कर रही हैं। और यहाँ पर तो लाइटें ऑन भी हो गई हैं। दिन टाइम पर तो बहुत ज़्यादा प्यारा लगा था, नाइट में तो ज़्यादातर लाइटें थी इसलिए ज़रा इतना प्यारा नहीं लग रहा था।
और ये पूरा lake का व्यू मैं आपको दे रहा हूँ। और ये पूरा यहाँ से फिश साइड, यहाँ पर ये रहे इनके वॉशरूम, यानी कि यहाँ पर हर जगह पे वॉशरूम है। पाकिस्तान में तो हर जगह वॉशरूम होते हैं और इनके वॉशरूम बहुत ज़्यादा साफ़ होते हैं। पाकिस्तान के तो ज़रा गंदे गंदे होते हैं, इनके वॉशरूम इतने ज़्यादा साफ़ हैं। तो हम lake Park से निकल के आ चुके थे, तो हमें भूख लग रही थी, तो फिर से हमारा मूड था अलबेक का। तो बाबा को मैंने कहा अलबेक खाना, तो हम अलबेक खाने के लिए आ गए। अलबेक ये हर दिन हम अलबेक खा रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मज़ा आता है अलबेक खाने में। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है Albaik.
I hope you like my video. Please like, subscribe and share my channel. Okay, see you next vlog. Allah Hafiz.